तो दोस्तों नमश्कार आप देख रहे हैं फेंटेसी, स्पोर्स, स्पाई, यूट्यूब चैनल और मैं हूँ गौरव आज हम जो चैनल में मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा सीरिये का मैच कैलियरी वर्सिस एसी मिलान के बीच इस मुकाबले का करते हैं डीटेल एनलिसिस तो दोस्तों बात की जाए कैलियरी यानि की कालियरी वर्सिस एसी मिलान की ये मैच कैलियरी के होम ग्राउन में आज रात 1.15 एम पे खेले जाएगा अब मैं अगर आपको इन दोनों टीम्स के बारे में बताओ तो AC Milan का जो कलब है दोस्तो इस सीजन वो वापस अपने बेस्ट पे आ गया यानि कि जो वो आज से 10-12 साल पहले हुआ करता था वो वाली फॉर्म उन्होंने अब जाके पगड़ लिये नंबर वन पोजिसन में किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया था लेकिन इस सीजन फिलाल अभी तक वो टॉप में है 17 मैचेस 12 विक्तरीस 4 डॉस सिर्फ एक लॉसे पूरे सीजन में 37 गोल स्कोर के सिर्फ 19 गोल कंसीट किया है तो टॉप अफ दर टेबल में एसी मिलान की टीम है और बहुत वहतरीन पर्फोर्मेंस कर रही है और आज हर आल में जीतना चाहेगी क्योंकि आप देख रहे हैं इनके जश्ट राइवल्स जो इनकी सबसे बड़े राइवल्स है इंटर मिलान एक और मिलान का कलब उनके भी हाँ पर 40 पॉइंट है तो हलनकि इनका एक मैच उनसे कम है लेकिन फिर भी अगर आज ये जीतने तो इसलिए 43 पॉइंट पर आ जेंगे इसलिए आज ये हर हल में यहाँ पर AC मिलान जीतना चाहेगी क्योंकि वो नहीं चाहेगी कि वो स्लिप हो जाए यहाँ पर टाइटल रेस में बात करें कालियरी की अब यो तो दोस्तों कालियरी एक डीसेंट कलब है हर सीजन ये लगभग मिडिल टेबल में फिनिश करता है यानि कि मिड टेबल फिनिश ये करता है 10-12 इसके अंडर ही फिनिश करता है लेकिन ये सीजन इनका बिल्कूल अच्छा नहीं जा रहा आप देखेंगे तो जश्ट थोड़ा सा रिलिकेसन जो उनसे बचे हैं 17 पोजिशन में काफी नीचे है 17 मैचेस में सिर्फ इनकी 3 विक्टरीज है 5 ड्रॉस है और 9 लॉसे है 23 गोल डीसेंट गोल स्कोर के और 34 काफी ज़्यादा गोल कंसीट कर दिये तो कालियरी का इस सीजन अभी तक बिलकुल भी अच्छा पर्फरमेंस नहीं रहा वहीं AC Milan top of the table में है तो इस से आपको इन दोनू टीम्स के बारे में डिफरेंस पता चल गया होगा कि कौनसा कलब कहां पे है कितना बहतर है अब हम दोनू टीम की रिसेंट फॉर्म देखते है कालियरी के लास्ट तीन मैचेस में तीन लॉसेस हैं दो एक बनवेंटो से आ रहे एक जिरो फियोंटीरा से आ रहे ये दोनू सीरी ए इसी के मैच से उसके बाद एक कप मैच में पिछले मैच में अपने तीन एक अटलांटा से भी हार गए तो बहुत खराब पर्फरमेंस इवन ये लास्टे चार प्या पाँच मैचेस लगाता रहार के यहाँ पे आ रहे है तो आप देख सकते है कालियरी की फॉर्म कितनी खराब चल लिए हलंकि इनोंने तीन मैचेस में दो गोल जरूर इसकोर गे लेकिन फॉर्म वाइस बहुत खराब इनकी फॉर्म चल लिए एसी मिलान ये वाला जो मैस था जुएंटस से हारे है साथ जैन को इस से पहले दोस्तों ये पूरे सीजन में अनबीटन थे हलंकि यहाँ पे जुएंटस जैसे बड़े कलप से हार गे इस्ट्रीक इनकी ब्रेक हुई उसके बाद इनकी दो विक्टरीज है दो जीरो टुरीनो हलंकि यह जो कोपा इटेलिया मैच है यह भी गोल डेश ड्रो वा था लेकिन पैनाल्टी में एसी मिलान नहीं जीता था टुरीनो के अगेंस्ट ही तो लास्ट तीन मैचेस में आप देखेंगे तो एसी मिलान के एक बड़े कलप के अगेंस्ट हार है उसको हटा दे तो दो लगातार विक्टरीज है तो एसी मिलान फिर से अपनी फॉर्म में धिरे धिरे वापसी करती हुई दिखाई दे रहे है वहीं कलियरी अपनी तीनो मैचेस यहां पर हार के आ रही है तो कलियरी के उपर वैसे ही एड़ेट प्रेसर इस मैच में होने वाला है जबकि एसी मिलान भी थोड़ा प्रेसर में जरुर होगी क्योंकि उनको भी यहां पे शिलिप नहीं होना है पोइंस दे सकते हैं अब यहां पे चार डिफेंडर्स में दो सेंटर वेके गोडीन और वाली को बीच अब इन दोनों में डियागो गोडीन आपको याद होगा जब यह इतलेटी को मैडरिट में खिलते थे तो वन अब दा बेस्ट डिफेंडर थे वर्ट के हलंकि अब यह का सा परफॉर्म किया है तो यह दोनों में मैं गोडीन को प्रिफर करूँगा दो फुल वैक्स में जापा के अभी तक तीन असिष्ट है काफी ज़्यादा अटेक करते हैं क्लेरंसे टैकल्स इंट्रेप्शन की पॉइंट दे सकते हैं चांसेस क्रेट असिष्ट कर सकते हैं त यहां पर बात करते हैं तीन सेंट्रल मिट्फिल्डर्स करेंगे ओलीवा, मरीन और सौटिल, सौटिल और ओलीवा दोनों अटेक करते हैं थोड़ा लेकिन गोल असिष्ट करने में केपेबल ज़रूर है लेकिन कंसिस्टेंट बिल्गुल भी नहीं है लेकिन जो मरीन आये आ अगर आपको लगता है थोड़ा कैलियरी डिफेंसिव के लिए कि तो मरीन के साथ आप जा सकते हैं नहीं तो सोटिल और अभी डिसेंट चोइस हो सकते हैं अटेकिंग मिट्फिल्ड में इनका बहुत इंपोर्टेंट प्लेयर के लिए का उसको नामे राजदा नेन गोलन अ इनके पेनल्टी टेकर भी है हलंकि लास्ट मैंच में जरूर पेनल्टी मीज हुई थी फिर भी इनके वन अप्दा में प्लेयर आपकी टीम में जाओ पेडरो डेफिनेटली होना चाहिए अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कालियरी ने पूरे सीजन तेज गोल मारे जिसमे एटलेटी को मेडरेट के जो मैनेजर डियागो सीमयोनी उनके बेटे हैं और जोवेनी सीमयोनी इस टीम के टैलिसमैन थे लास्ट सीजन तक हलें कि इस सीजन में फॉर्म ने थोड़ा डिप जरूर मारा फिर भी अवी तक पांच गोल ये स्कोर कर चुके हैं तो मेरे इसाब लेकिन सीमयोनी भी दोस्तों गोल असिस्ट के काफी पॉइंट आपको प्रुवाइट कर सकते हैं तो ये कुछ कालियरी की 11 थी और ये जो कुछ यल्लो से हाइलाइट किये हैं ये इनके most important player रहने वाले हैं यहाँ पे मैं गोल कीपर को भी highlight यल्लो से करना भूल गया ये भी काफी important रहने वाले हैं तो ये कैलियरी के बारे में info थी अब बात करते हैं अपोनेंट मिलान की उससे पहले आप मेरे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े तो काफी कुछ आप मिस्क करने हैं डिस्क्रिप्शन में आपको link मिलेगा नहीं तो आप टेलीग्राम में एड़ तो description में लिंक है टेलीग्राम से आप जरूर जुड़ जाएं बात करते हैं AC Milan की तो इस match से पहले इनको 2-3 बड़े players इनके unavailable है थोड़ा जटका जरूर लगा है जिसमें कि इनके superstar हाकंचा ना लाग लू अंटे रैबिच और थी और नंडिस तीनों इनके main player को covid हुआ है य लियाओ ये भी suspended है इनको पिछले match में red card मिला था तो ये चार बड़े players के बीना AC Milan खेलेगी हलांकि फिर भी favorites है उनके बास बहुत अच्छे अच्छे और भी players आवेलेवल है तो अब AC Milan की प्रोविबल लाइनप देखते है डोना रमा इनके गोलकीपर हुआले और मेरे सब के साफ विंगर ही मानिए चार गोल ऑल्लेडी सीजन कर चुक है left back position से इनके बीना यहाँ पे डियागो डालो इनकी position में खेलेंगे as a left back जो कि एक right back है वैसे Manchester United से loan में एक decent player है इनके साथ right back position में कलाब डिया खेलेंगे जो कि goal assist chances के tackles, interception हर चीज के आपको point दे सकते है और must फुल बैक में कलाबियो को पहले prefer करूँगा फिल डैलो का नंबर है रोमंगे उली इनके main center back है इनके captain है heading ability इनकी बहुत solid tackles, clearances के point दे सकते है clean sheet का अच्छा चोयन से उसके भी point दे सकते है रोमंगे उली को भी मैं अपनी टीम में definitely लूँगा Simon Kajir भी एक बहुत experience defender है ये भी tackles, clearances, interception, heading ability हर चीज में अच्छे है और काफी point आपको दे सकते है तो इनके defenders में कलाब डिया और रोमंगे उली must भी रहेंगे फिर आप Delo और कजेर को भी अपनी टीम में सामिल कर सकते ह सेंट्रो टोनाली एक proper holding midfielder है ज्यादा attack करते हैं टेकल्स भागे point दे सकते हैं लेकिन फ्रांक केसिया एक बहुत अच्छे box to box player है जो की tackles, interception, clearances के point, defensive point तो देंगे, offensive point भी है काफी जाद आते हैं जिसमें की box to box आके goal assist का भी देखते हैं और एक चीज़ और कहना प्राइमोविच ने मिलान के लिए injury के करण तो उस दौरान इन्होंने चार या पांच penalty में goal मारे थे तो केसिया बहुत important हो जाते हैं और मस्टबिक रहने वाले हैं अगर आप यहाँ पे देखिए जिलताना भी injury से वापसी कर रहे हैं तो हो सकता है 60-65 मिनट बार substitute हो जाए अब होगे इनके नए player है अभी तक stats उतने अच्छे नहीं है कुछ ज़्यादा कास के नहीं है लेकिन इनका मैंने game जरूर देखा है अच्छे runs बनाते हैं बहुत अच्छे अच्छे करके cut in करते हैं तो यह future में बहुत बड़ा success होने वाले हैं आप इनको point pick लेकर अपनी team म chances create करते हैं goal assist करने में capable है लेकिन एक problem इनके साथ भी वही है consistency की फिर भी मैं इन दोनों विंगर्स में बले कश्टेएगो को prefer करूंगा फिर होगे को ब्रहीम डियाज बहुत important role play करेंगे हाकन चाना लगलू की गयर मौजूदगी में attacking midfield में खेलेंगे और last to last match जो Torino वाला match 2-0 से Milan जीती थी उसमें man of the mess थे यह player chances काफी ज़्यादा create करता है assist करने में capable है on target लेता है goal करने में भी capable है तो बहुत-बहुत important ब्रहीम डियाज रहने वाल है dreamland में आप देखेंगे इनका selection बहुत कम है बहुत underrated player है लेकिन मेरे इसाब से must pick player आपकी team में रहना चाहिए ख wild football में club football में एक legend है जलातान इब्रहीम ओविच और ये 38 ये 39 के हो गए अभी तक खेल ले और आप देखें इस season one of the top striker है और Milan के top player है तो अगर आपको किसी भी Milan player से सबसे ज़्यादा उमीद होगी goal assist की वो जलातान इब्रहीम ओविची रहने वाले है और मेरे आज के match के captain रहेंगे ये अगर मान लीजे 60 minute भी खेलते क्योंकि ये पूरे fit नहीं है अगर start नहीं करते फिर तो हम इनको drop करेंगे ले ये जो यल्लो से मैंने highlight के इनके most important player रहने वाले है तो दोस्तों ये दोनु टेम्स के बारे में info थी अब आजाते है prediction में predict करना match easy है तो फिलान मेरी prediction 2-1 है लेकिन ये 2-0 Milan भी हो सकता है, हो सकता है Milan अच्छा clean sheet से जिए सकते है लेकिन में यहाँ बेल मुझे लग रहा है ए अलग-अलग combination के 8 GL और 1 SL टीम और हर ISL match की 8 GL और 1 SL टीम आपको मिलती है हमारी telegram channel में जिसका link description में है नहीं तो आप telegram मे at the rate fantasy sports is 5 साच मानेंगे 2.5K से ज़्यादा सब साला channel आपको मिलेगा यहां से आपको जुड़ जाना है लाइन अप आने के बाद इस match की 8 GL और 1 SL टीम में यहीं पोस्ट करने वालों साथ हर ISL match की 8 GL और 1 SL टीम भी में यहीं पोस्ट करता हूं तो description में telegram का link के जरूर जुड़ जाए तो दोस्तो यह था पूरा वीडियो दुनों टीम्स के बारे में detail info उमीद करता आपको वीडि के साथ जाहन